गुड इवनिंग सभी को। चलिए आज फिर से क्लास स्टार्ट करते हैं। सेट नंबर 11 है भाई, एक बार बोला था इसके बारे में आपसे। आइए जल्दी से, अगर लाइव है तो ये सबसे डार्क जा रहा है। चलिए भाई गुड इवनिंग। एक बार आवाज बता दीजिए, आवाज आ रही है कि एक बार? मुझे लग रहा है गड़बड़ तो नहीं है कुछ। आवाज आ रही है क्या? फिर आगे क्लास स्टार्ट कर लेते हैं एक बार। Yes sir, good evening. Good evening Abdul, आ रही है सर। चलिए सेट नंबर 11 है आप लोगों का, एक बार जल्दी से चेक करना है इसे। पीडीएफ निकाला नहीं निकाला मुझे कंफर्म नहीं है, एक बार पीडीएफ और बता देना आप लोग। गुरुजी राम राम, राम राम भाई। चलो स्टार्ट करते हैं। देखिए सेट 11th के ये पहले One Word Substitution से इनका आंसर आप इसके Antonym Synonyms सारे यहाँ पे लिखे होंगे। बाकी आप लोग एक बार चेक करते चले जाना जल्दी से। इस बार सैटरडे क्लास नहीं हो पाई थी, मैं थोड़ी तबीयत खराब थी मेरी। देखिए पहला वर्ड है क्यूजी, नोट कर लेना इसको, जो भी आपका स्पायरल हो स्पायरल में या फिर पीडीएफ निकाल लिया हो टेलीग्राम से तो वहां से चेक कर लेना एक बार। राम राम भाई प्रवीण कुमार। चलिए पहला वर्ड इसमें क्यूजी। देखो क्यूजी का जो हिंदी में मीनिंग होता है, किसी को मालूम हो तो बता देना एक बार, वरना चेक करो। क्यूजी का जो मतलब होता है, क्यूजी होता है वो चीज जो बहुत ही नाजुक होती है, बहुत ही नाजुक होती है, या बड़ी कमजोर चीज को, जो कमजोर है, कमजोर दिल है, उसको बोलते हैं क्यूजी। और इसे पर्टिकुलर कैसे चेक कर पाओगे आप लोग? आपने कहा इजीली ब्रोकन, विकास पवार, हाँ ठीक है। देखो याद भी करने का इसका आसान तरीका है, एक ऐसा बंदा है जो सिर्फ इजी क्वेश्चन ही कर सकता है, उसे इजी इजी चीज देंगे, इजी इजी क्वेश्चन देंगे, बहुत बढ़िया। उसे अगर आप इजी इजी क्वेश्चंस देंगे तो वो कर लेगा, अगर आप उसे टफ क्वेश्चंस देंगे तो वो बिल्कुल नहीं करेगा। तो ऐसा आदमी जो बहुत ही आरामदायक जिंदगी जीना चाहता है, जैसे ही डिफिकल्टीज लाइफ में आएंगी वो टूट जाएगा, बिखर जाएगा। तो उसे समझ लीजिएगा, वो व्यक्ति जो सिर्फ इजी क्वेश्चन सॉल्व कर सके वो होता है क्यूजी। क्यू से याद रखिएगा क्वेश्चन, और कैसे क्वेश्चन जो इजी होते हैं, उस आदमी को बोलते हैं brittle, fragile, ductile, sick. Sick होता है कमजोर होता है, या अनकंफर्टेबल।
जैसी टफ चीज उसे लाइफ में मिलेगी वो अनकंफर्टेबल हो जाएगा, अनकंफर्टेबल। और Antonym क्या है इसका चेक करना, Antonym इजी है इसके। जैसे कंफर्टेबल उसे लाइफ में किसी भी सिचुएशन में डाल दो कंफर्टेबल फील करता है, सेटिस्फाइड रहेगा, सॉलिड रहेगा और वो कंटेंट रहेगा। कंटेंट होता है जो किसी काम को कर पाता है दृढ़ता से। नेक्स्ट देखिए एजेस, सेकंड वर्ड है एजेस। आप इसे याद कर सकते हैं, एजेस का हिंदी मीनिंग होता है संरक्षण, संरक्षण भी कहते हैं इसको, सहारा भी कहते हैं लाइफ में, संरक्षण या सहारा। क्या बताया? संरक्षण, हाँ सही वर्ड है। देखो याद कर लेना किस तरह से याद कर रहे हर इंसान की जिंदगी में आप इसे याद कर सकते हैं, हर व्यक्ति, जितने भी लोग हैं, हर व्यक्ति के जीवन में एक एज ऐसी आती है, उसे याद कर सकते हैं एजेस। एक एज जो होती है हर आदमी की जिंदगी में, एक एज ऐसी आती है जिसमें आदमी को सहारे की जरूरत पड़ती है। जैसे आप सत्तर पिछहत्तर अस्सी साल के हो जाओगे तो आपको सपोर्ट चाहिए अपने बच्चों का, आपके पेरेंट्स को सपोर्ट चाहिएगा आपका, तो वो एक एज ऐसी होती है जिसमें इंसान को सहारे की जरूरत होती है, उसे कहते हैं एजेस। याद रखना, एक एज ऐसी आती है जिसमें सहारे की जरूरत होती है लाइफ में, तो उसे इंग्लिश में कहते हैं शेल्टर। ऑस्पिसिस, ऑस्पिसिस का मतलब होता है अनुकूल चीजें, मतलब वो चीजें तुमने सर आ, क्या बताया प्रधान राजा ने, हाँ संरक्षण, बिल्कुल सही वर्ड है। ऑस्पिसिस का मतलब होता है अनुकूल चीजें, लाइफ में वो चीजें होती हैं जो आपके लिए अनुकूलित हैं, अनुकूल परिस्थितियां पैदा करती है, उसे बोलते हैं ऑस्पिसिस। और ये नाउन, जिस बैच में नाउन चल रहा है मेरा, शायद ग्यारह से बारह वाले बैच में नाउन नहीं, सॉरी नौ से दस वाले में शायद स्टार्ट हुआ है, एग्जैक्टली मालूम नहीं है, उसमें वर्ड आएगा ऑस्पिसिस, वहां पे ध्यान रखिएगा ये एक कैसा वर्ड है, सिंगुलर है, प्लूरल है, वो तब डिस्कस करेंगे इसको। या पैट्रोनेज का मतलब होता है संरक्षण, पैट्रोनेज होता है संरक्षण। जैसे आपके जो पैट्रन्स होते हैं, जो आपके पैतृक होते हैं, पिता माता जितने भी उसमें काउंट होते हैं, वो सबके सब आपको क्या करते हैं, संरक्षण देते हैं। और Antonym इसका अपोजिट या वीकन, जो लोग आपको कमजोर करते हैं। नेक्स्ट आइए एपोक्राइफल। एपोक्राइफल का मीनिंग बताओ, किसी को मालूम हो जल्दी से एक बार। एपोक्राइफल मालूम है तो बताइए, इसको आप याद कर लेना। वैसे इस वर्ड को समझा रहा हूं मैं। फल तो आप हिंदी में याद कीजिए फल, क्राय को याद कर लीजिए रोना धोने से, और एपो को याद कर लीजिए आपका। आपके रोने का कोई फल नहीं निकलेगा। मान लीजिए आप बहुत बड़े क्रिमिनल हैं और आपने मर्डर कर दिया, और मर्डर करने के बाद पुलिस आपको पकड़ के ले गई, तो आप कितने भी रोते रहिए कोर्ट रूम में बैठे हुए या फिर पुलिस कस्टडी में बैठे हुए, कितने भी रोते रहिए, उसकी कोई वैल्यू नहीं है। वो वर्ड होता है एपोक्राइफल। एपोक्राइफल का मतलब होता है आपके रोने का कोई फल नहीं निकलेगा, यानी वो चीज है क्या, निष्फल।
निष्फल चीज या जो चीज एक टाइप से झूठ साबित हो जाती है, वो झूठ साबित हो जाता है, या वो चीज जो वास्तविक नहीं है, असत्य चीज होती है, असत्य है, वास्तविकता नहीं है, उस चीज को एपोक्राइफल कहते हैं। जैसे फिक्टिशियस जो काल्पनिक है, आपने घट दी, कल्पनाओं से कहानी बना रहे हैं, रियल कहानी आप नहीं सुना रहे। इनएक्यूरेट जिसमें एक्यूरेसी नहीं है, ट्रू नहीं है, अनट्रू है। मिथिकल है, मिथ का मतलब होता है भ्रम, या फिर आप इसे मिथ को बोल सकते हैं एक टाइप से माया मिथ्यावाद होता है। जैसे मिथोलॉजीज होती हैं कि उनके पीछे कोई लॉजिक काम नहीं करता, बस मान ली जाती हैं। ऐसी बातें जिन्हें सिर्फ मान लिया जाता है, कोई लॉजिक उसके पीछे काम नहीं करता, उसे मिथिकल बोलते हैं। या इक्विवोकल, इक्विवोकल का मतलब होता है अस्पष्ट, और काउंटरफीट का मतलब होता है एक टाइप का धोखा, जालसाजी, झूठा। और बाकी Antonym है ट्रू, ऑथेंटिक, डाउटलेस, जिसपे कोई शक नहीं है और वास्तविक चीज है, रियल है। नेक्स्ट आइए टीडियस। टीडियस का मतलब होता है उबाऊ। उबाऊ वो चीज है जो आपको बोर करेगी, जिसको देख के आपको गुस्सा आ जाएगा, जैसे कभी-कभी मेरी क्लासेस में आ जाता होगा तुम्हें। तो उबाऊ वो चीज है जो बोर कर देती है लाइफ में। मतलब जिंदगी में मजा तो है ही नहीं। जैसे बहुत सारे बच्चे होते हैं कॉम्पिटिशन की प्रिपरेशन करनी है, पर उन्हें मजा चाहिए, एंटरटेनमेंट चाहिए, टीचर नाच नाच के दिखाए, अच्छा लगता है कई बार उनको, ठीक है ना। तो वो एनोइंग चीज होती है, मतलब समझ गए ना। एनोइंग का मतलब होता है उबाऊ चीजें, परेशान करने वाली चीजें, कोई एंटरटेनमेंट नहीं हो रहा है। वो होती है बैनल, साधारण चीजें, सोपोरिफिक होती है जिसको देख के नींद आनी स्टार्ट हो जाती है, आप गुस्सा आता है आपको, एग्जॉस्ट हो जाते हैं, थक जाते हैं। हमड्रम इंपॉर्टेंट वर्ड है, हमड्रम इंपॉर्टेंट वर्ड है। हमड्रम का मतलब होता है साधारण, बहुत ही साधारण चीज को बोलते हैं घटिया या साधारण, उसे कहते हैं हमड्रम। इसका निमोनिक आप बना सकते हैं कि अगर हम लोग ड्रम बजाएँगे, जैसे कि मैं म्यूजिशियन नहीं हूँ और तुम मुझे ड्रम दोगे बजाने के लिए, तो हम जब ड्रम बजाएँगे तो वो ड्रम बिल्कुल घटिया बजाएँगे, उसमें कोई ताल नहीं होगी, कोई सुर नहीं होगा, बस हम तो धबड़ धबड़ उसमें कर देंगे। वो होता है हम ड्रम। जिसने बताया राज प्रताप राजा जी है। गैर दिलचस्प, कहाँ से वर्ड्स लाते हैं गैर दिलचस्प, गैर दिलचस्प बिल्कुल सही वर्ड है। चलिए Antonym इसका exciting, interesting, entertaining, facile. Facile होता है बहुत ही आरामदायक, फैसाइल ये वर्ड आया था सेट वन में। और इवेंचुअल, इवेंटफुल होता है जिसमें मतलब एंटरटेनमेंट रहता है, आप बड़े खुश रहते हैं, एक के बाद एक इवेंट उसमें आता रहता है। नेक्स्ट वर्ड है ल्यूरिड। ल्यूरिड वर्ड को बताइए, कौन बताएगा? ल्यूरिड। सर एमटीएस का एनालिसिस करा दो भैया। <laughs> कैसी कैसी बात करते हो, क्लास में आइए, क्लास में समझा देंगे उसमें आपको। यहाँ पे तो भी बेसिकली क्लास ही चल रही है, इसको आप समझ लीजिएगा, क्योंकि मुझे तो सुननी है बच्चों को, वो क्या तैयार करानी है, ठीक है ना। तो उसमें आप किसने पूछा था? श्वेता पाल ने।
चलो देख लेंगे अगर टाइम मिलेगा तो, वैसे तो क्लास में समझा पाऊंगा उसको। नेक्स्ट वर्ड देखिए ल्यूरिड। देखो ल्यूरिड का मतलब होता है वो चीज जिसमें आ, एक टाइप से फीका आप इसे कह सकते हैं, इसका कोई निमोनिक बनाने की जरूरत नहीं है, फीका आप इसे कह सकते हैं, या वो चीज जिसमें कोई, क्या लिखा तुमने, भड़कीला, भड़कीला तो नहीं कह सकते इसको, सनसनीखेज कह सकते हैं। हाँ सर, जिसने वर्ड लिखा सनसनीखेज। ल्यूरिड का मतलब एक फीका होता है, एक सनसनीखेज होता है, अलग अलग मीनिंग होता है इसका। सनसनीखेज ल्यूरिड, फीका भी होता है जो बेकार होता है, ऑब्सेन, सनसनीखेज होता है, या एक होता है इसका डरावना, भयंकर, आप इसे भयंकर भी कह सकते हैं। बहुत सारे मीनिंग ल्यूरिड के होते हैं, इसलिए इसको कोई निमोनिक बना के आप याद नहीं करना। ये वो चीज जिसको आपने बस भयंकर तरीके से शो कर दिया। भड़कीला हो सकता है उस सेंस में कहा हो इसने विशांत विकास कुमार ने, विकराल या भयंकर, हाँ भयंकर बिल्कुल सही वर्ड लिखा है। देखिए वो चीज जिसको आप लोग एक मतलब भूतिया रूप पे ले जाते हैं, मतलब तंत्र मंत्र टोने टोटके, वो सारी चीजें जो एक भड़कीली फॉर्म में शो की जाती हैं, सनसनीखेज खबरें आती हैं जिनको देख के तुम्हें रोंगटे खड़े हो जाते हैं। जैसे अभी एक खबर आई थी कि लखीमपुर में किसान आंदोलन चल रहा था, जो भी था प्रदर्शन चल रहा था, उसमें गाड़ियां चढ़ा दी गई, वो एक गास्टली सीन था। मैकेबर, मैकेबर होता है बहुत ही खतरनाक चीज, भयानक चीज को बोलते हैं। वॉयलेंट था, विविड या ऑब्सीन, ऑब्सीन होता है भद्दा, ऑब्सीन भद्दा होता है, फीका, सनसनीखेज, भयंकर। तो इसको कोई पर्टिकुलर वन वर्ड इसके निमोनिक नहीं बनाना, इसके अलग अलग words होते हैं। ये सिचुएशन डिपेंड करता है कि सेंटेंस में किस तरह से इस वर्ड को लिखा गया है, तो इसके कई मीनिंग से सारे याद करना, कल सुनूंगा इनको। नेक्स्ट वर्ड देखिए अकॉर्ड। अकॉर्ड आप होंडा कंपनी को जानते होंगे, होंडा की कार आती है अकॉर्ड के नाम से, निपुण या एक्सपर्ट नहीं, अकॉर्ड निपुण नहीं होता, समझो। होंडा की कार आती है अकॉर्ड, बड़ी लग्जरी, सुपर लग्जरी कार्स में मानी जाती है बेसिकली वो, तालमेल बैठाना, उसका मतलब होता है कि वो आपकी पर्सनैलिटी, आपके जो फाइनेंशियल स्टेटस है जो आपका, वो उसके साथ एडजस्ट होती है। अगर आप अकॉर्ड लेके घूम रहे हैं, एक होंडा सिटी लेके घूम रहा है, तो अकॉर्ड वाले की वैल्यू ज्यादा हो जाती है और वो वैल्यू उसकी पर्सनैलिटी से क्या कहते हैं, तालमेल बैठाती है। आप पैसे वाले बंदे तो बड़ी गाड़ी लीजिए। तो अकॉर्ड का मतलब होता है तालमेल बैठाना, जो सूट करना होता है, जो आपको सूट करता है, यानी कि तालमेल बैठाना। अकॉर्ड मीन्स तालमेल, जो एक एडजस्टमेंट होता है उसे अकॉर्ड कहते हैं। जैसे एग्रीमेंट होता है, हार्मोनी है, या कॉन्सोनेंस है, यूनिसन, यूनिसन मतलब आपके जैसा हो जाता है, कॉन्ग्रुएंस होता है या कंफर्मिटी होता है। ये तालमेल बैठाती हैं चीजें। वो चीजें जो सोसाइटी में आपके साथ तालमेल बैठाएं उसमें अकॉर्डेंस बोलता है। आपने सुना भी होगा in according to, in according to, accord मतलब अकॉर्डिंग। Synonyms रिपीट किसके, विकास कुमार, किसके सिनोनिम रिपीट करूं, ठीक है ना। और Antonym क्या है इसका, डिसएग्रीमेंट, डिनायल। डिनायल होता है आप उस चीज को रिजेक्ट कर जाते हैं, कंट्रोवर्सी हो जाती है आपके साथ में, डिस्कॉर्ड या डिनायल। डिनायल दोबारा आ गया। चलिए मुझे बता देना किसके सिनोनिम रिपीट करना है। नेक्स्ट वर्ड है एड्रॉइड।
अच्छा तुम इसका बता रहे थे क्या एड्रॉइड का? देखो एड्रॉइट होता है वो व्यक्ति जो इतना एक्सपर्ट हो गया है, अगर उसे चीजें मालूम भी नहीं है तो वो रट लेता है। मतलब ऐसा बंदा जिसे मान लो पढ़ना है, एग्जाम देने के लिए जाना है, तो एग्जाम देने के लिए जाने से पहले अगर उसने कोई चीज याद भी नहीं हो रही है तो उसे क्या करता है, रट लेता है। मतलब फिर भी एग्जाम करके जरूर आएगा, ता साम दाम दंड भेद वो उस काम को कर ही लेता है किसी ना किसी तरीके से, या तो समझ के करेगा या वो रट के करेगा, उसे बोलता है एड्रॉइट। एड्रॉइट आदमी मतलब किसी ना किसी तरीके से काम कर जाता है, ये होता है कार्य कुशल। किसी भी सिचुएशन में ये बंदा काम कर ही जाएगा, ये कार्य कुशल है। ये किस चीज के पूछे? लुरिड के। लुरिड के सिनोनिम लिखे तो है, उसमें चेक कीजिएगा आप एक बार। स्पाइरल है तो तुम्हारे पास चेक करना। विकास पवार पांच, बेटा उसके उसको स्पाइरल चेक कर लीजिएगा एक बार, फिर भी दिखा देता हूँ बस थोड़ा सा, क्योंकि रिपीट नहीं कर पाएंगे इसमें। बाकी स्पाइरल हो तो वहां से चेक कर लो। ये एग्जैगरेट, घासली, मैकेबर, वायलेंट, अभी से फिर दबाओ कंट्रोल एच। चलिए ये स्पाइरल में लिखे हैं, वरना पीडीएफ निकाल लेना वहां से, टेलीग्राम चैनल पे जाके वहां पे पीडीएफ भी पड़ा हो, वहां से चेक कर लीजिएगा। नेक्स्ट आइए, ये तो प्रिंट फॉर्म में मिल जाएगा आपको। नेक्स्ट है लेसिट्यूड। लेसिट्यूड, लेसिट्यूड को आप याद कर सकते हैं। देखो लाश याद रखना, हिंदी का एक वर्ड होता है लाश। अब लाश तो हिलती डुलती है नहीं, तो सभी को पता है डेड बॉडी कहाँ हिले डुलेगी। अब लाश है और उसका जो एटीट्यूड है, जो इस बंदे का एटीट्यूड है वो कैसा है, जैसे कि वो लाश बन गया हो, मतलब मरा पड़ा हो, ऐसे सोया पड़ा हो, आवाज लगाए जाओ, चिल्लाए जाओ, दरवाजा पीटे जाओ, बंदा उठेगा तो है ही ना। मतलब एक ऐसा आदमी जो बिल्कुल सोता भी घोड़े बेच के है, आप बम फोड़ दो तो भी नहीं उठेगा, उसे बोलते हैं लाश बन गया, मर गया है, ये सोता नहीं है, मर जाता है। ऐसा आदमी होता है लेसिट्यूड। आप इसे याद कर लेना कि ये बंदा सोता नहीं है, बस मान लो मर जाता है, लेसिट्यूड होता है, यानी कि बहुत ही थका हुआ, ये उठेगा ही नहीं, जैसे हल चला के आए हो खेत पे जाके। इसे बोलते हैं टायर्डनेस, वियरीनेस, लिथार्जी। लिथार्जी भी आलसी होता है, इनएक्शन कुछ करता ही नहीं है, लैंग्वेज आलसी होता है और आइडलनेस आलसी है, सारे के सारे वर्ड्स ये आलसी है। और Antonym इसके एक्टिविटनेस, विवासिटी, विवासिटी होता है बहुत ही एनर्जेटिक होता है। एनिमेट, ये भी एनर्जी होता है। तुमने क्या बताया वर्ष, वर्ष नागर ने, आलस्य, ढीलापन, लेजी, थका हुआ, बिल्कुल सही वर्ड। नेक्स्ट आइए, प्रीसम्पचुअस। अच्छा इस वर्ड को आप ध्यान रखना, थोड़ा सा इंपॉर्टेंट वर्ड होता है। इसमें अगर मैं प्री हटा दूं तो वर्ड आता है सम्पचुअस। सम्पचुअस वर्ड याद रख लो, प्री सम्पचुअस अपना आप याद हो जाएगा। देखो सम जो है, सम एस यू एम, सम का मतलब होता है धन, पैसा, टोटल अमाउंट। सम का मतलब एक टोटल अमाउंट को कहते हैं, ठीक है ना। और सम्पचुअस से याद रखना चूस। ये आदमी क्या हुआ, इस आदमी ने सारा पैसा चूस लिया।
जो आदमी सारा पैसा चूस ले, उसे जितना भी पैसा मिले सब खा जाए, उस आदमी को बोलते हैं सम्पचुअस। सम्पचुअस मतलब ये आदमी पैसा चूस के बैठ गया, जैसे ठेकेदार को एक जगह सड़क बनाने का ठेका मिला, मान लो 200 करोड़ का, बंदा 150 करोड़ खा के बैठ गया, 50 करोड़ की सड़क बना दी। तो ऐसा आदमी होता है सम्पचुअस। सम्पचुअस का मतलब होता है बहुत ज्यादा धनी। सम्पचुअस का मतलब धनी होता है, जिसका बहुत पैसा उसे सम्पचुअस कहेंगे। मतलब ये इसे कहीं भी भेज दो वहां से पैसा चूस लेगा, इसे कहीं भी भेज दो वहां से पैसा छीन लेगा, लोगों से पैसा लेके खा जाएगा, कुछ भी है, बड़ा पैसे वाला बंदा होगा, उसे बोलते हैं सम्पचुअस, याद रखना। लेकिन हमारा जो वर्ड है वो सम्पचुअस नहीं है, हमारा वर्ड है प्री सम्पचुअस। तो इसे फिर से वैसे याद कर लीजिए, सम का मतलब पैसा, चुअस को याद कर सकते हैं, वो पैसे को चूस गया, लेकिन ये प्री है, प्री का मतलब होता है पूर्व, ये पैसा आने से पहले ही पागल हो जाता है। कहता ना भाई साहब तो जमीन बिकने लग रही है, डेढ़ दो सौ करोड़, डेढ़ करोड़ की जमीन बिकेगी, अब आओगे फॉर्च्यूनर। वहां पे पैसा भी नहीं आया, बयाना भी नहीं आया जमीन का, लेकिन उसने क्या किया, जाके फॉर्च्यूनर बुक कर आया घर में जाके। तो मतलब ये ख्याली पुलाव में रहने वाला बंदा, भाई पैसा आने तो दे पहले, ये पैसा आने से पहले ही तीन चार मुकदमे लगवा लेता अपने ऊपर। तो इसे बोलते हैं प्री सम्पचुअस। प्री सम्पचुअस का मतलब होता है, जैसे इसमें लिखे हैं प्री प्रिज्यूमिंग, एरोगेंट, इंसोलेंट लिखे ना, तो पहले से ही मान लेना। प्रीसम्पचुअस का एक मीनिंग तो होता है पहले से ही मान लेना, और सम्पचुअस का मतलब तो उस चीज को ग्रहण करना। सम्पचुअस में आप पैसा लेंगे, सर सक्सेस कैसे मिलती है, किस चीज में? <laughs> सक्सेस कैसे मिलती है भाई, ये तो बताओ किस चीज में कैसे मिलेगी सक्सेस, वो तो डिपेंड करता है तुम्हें काम क्या करना है। सक्सेस मेहनत से मिलेगी, बाकी तो डिपेंड करते हैं। मर्डर करना हो तो मर्डर की सक्सेस अलग होगी, सुसाइड करना हो उसकी सक्सेस अलग होगी, सिलेक्शन लेना उसकी सक्सेस अलग होगी। सक्सेस तो देखना आपका टारगेट क्या है। हर काम में सक्सेस हो जाता है बट तरीका अलग होता है। पहले से ही मान लेना किसी चीज को, जब हम पहले से किसी चीज को मान लेते हैं वो था प्रीसम्पचुअस। तो इसे याद रख लीजिएगा, ये घमंडी भी होता है। ये क्या चीज होती है उस चीज को कहते हैं हम लोग। इस वर्ड है प्रीसम्पचुअस, जैसे प्रीज्यूमिंग, प्रीज्यूम का मतलब होता है पहले से मान लेगा। एरोगेंट बड़ा घमंड में जिएगा, पैसा आया नहीं होपलेस होकर जिएगा। इंसोलेंट होता है, इंसोलेंट बेहुदा एक टाइप का, और प्रीटेंशियस होता है जो किसी चीज को पहले से ही अनुमान लेके चलता है, प्रीसम्पचुअस। अच्छा, ढीठ आदमी को भी यही बोलते हैं, जो बड़ा जिद्दी किस्म का इंसान होता है, एक चीज में पकड़ा रहेगा बस उसी को लगा रहेगा लाइफ में, उसे ही बोलते हैं प्रीसम्पचुअस। खैर नेक्स्ट आइए, होमोजीनियस। ये मालूम होगा होमो का मतलब होता है एक जैसा। अगर कहीं भी वर्ड होता है होमो है एक जैसा, और जीनियस होता है मतलब जेनियस, जेनी जो वर्ड होता है ये मतलब होता है एक टाइप का, जैसे जेनेटिक आपने वर्ड सुना होगा, जाति से संबंधित या किसी चीज से संबंधित या एक जाति जैसा। तो होमोजेनियस का मतलब होता है सजातीय, मतलब एक ही जाति जैसा जो बंदा होता है उसे बोलते हैं, जिसे बोलते हैं एकिन। एकिन एक इंपॉर्टेंट वर्ड है, ध्यान रखना। एकिन सिमिलर को कहते हैं, यूनिफॉर्म या सिमिलर, और Antonym इसका हेट्रोजीनियस, इन्हें याद रख लीजिएगा। नेक्स्ट वर्ड्स पे आइए, सेकंड वर्ड देखिए, पहले सिलेक्शन के अगर सिलेक्शन नहीं हो तो सुसाइड गए। देखो हाँ बहुत अच्छी बात है, जहाँ पे पढ़ाई चल रही हो ना कामयाब हो जाओगे, कोई दिक्कत नहीं बेटा। वरुण विपिन उपाध्याय जो है, जहाँ पढ़ाई चल रही हो, क्वेश्चंस चल रहे हो, वहाँ पे आप ऐसे ऐसे क्वेश्चन पूछा करो, सर सक्सेस कैसे मिलेगी? क्योंकि अगर वो एक आधा वर्ड याद हो गया तुम्हें, या एक आधी चीजें समझ में आ गई तो एग्जाम थोड़ा सा ईजी हो जाता है। तो हमें करना है स्ट्रगल। तो जहाँ पढ़ाई की बात चल रही हो वहाँ पर आप बकवास करें, और जहाँ बकवास चल रही हो वहाँ पढ़ाई की बात करें, सफल हो जाओगे। जैसे यार दोस्तों में कहीं बैठे हुए हैं, वहाँ पढ़ाई की बात करना कि भाई इस वर्ड का मीनिंग बता, इस वर्ड का मीनिंग बता। और जहाँ पढ़ाई चल रही हो वहाँ पे आप पूछो यार कामयाब कैसे होंगे सर, ये क्या करेंगे हम जिंदगी में, सर जिंदगी का कुछ तरीका बताइए, सर जीने का तरीका बताइए, वहाँ पे कीजिए। यही कामयाबी का रास्ता है, लगे रहो इस पे। क्वेश्चन देखिए, रिलीजन इज ए, अच्छा इसको थोड़ा ठीक कर लीजिए, ये हाउस नहीं है, ये हॉर्स है, घोड़े को हॉर्स बोलते हैं। हाँ सजाते सही बेटा। देखिए इसमें religion is a horse to shoot others, अब क्या है को बताएगा इस प्रोवर्ब में कैसे फिल करेंगे हम लोग? इसका मतलब है धर्म एक ऐसा घोड़ा है जिस पर बैठ के हम गोली मारते हैं, किसको? और ये बड़ी खतरनाक कहावत है। देखिए रिलीजन इज ए, कोई बता पाएगा तो चेक कर लीजिए इसमें वर्ड कौन सा आएगा, कोई भी वर्ड हो, नहीं मालूम है तो चेक नोट कर लेना इसमें। रिलीजन इज ए स्टॉकिंग, यहाँ पे फिक्स वर्ड है stalking. Religion is a stalking horse to shoot others. इसमें देखिए क्या आएगा अदर्स के साथ में, क्या लिखा आपने? फाउल, एफ ए डब्ल्यू, बिल्कुल सही वर्ड है, नोट करना, कल क्लास में याद कर लेना सारे वर्ड को। Religion is a stalking horse to shoot others fowl. देखो फाउल होता है घोड़े का बच्चा, फाउल घोड़े के बच्चे को बोलते हैं, घोड़ा है और घोड़े का बच्चा होता है इंग्लिश में फाउल। तो धर्म एक ऐसा घुड़सवारी है जिस घोड़े की पीठ पर बैठ के उसी के बच्चों का शिकार किया जाता है। मतलब समझ ना, इसका कहावत होती है कि धर्म एक धीमा जहर है, religion is a stalking horse to shoot others fowl. बिल्कुल सही बताया विकास पवार ने, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट आइए, रिचेज हैव, ये वर्ड है विंग्स, रिचेज हैव विंग्स, इसका मतलब होता है पैसा पंख लगा के उड़ता है, पैसा पर लगा के उड़ता है। आज आपके पास है, कल को किसी और के पास निकल जाएगा, तो वो कभी किसी का नहीं होता, पैसा पंख लगा के उड़ता है। रिलीजन हैव विंग्स, रोहित ने बताया विंग्स, सही है। राम राम भाई, निशांत उपाध्याय। चलिए नेक्स्ट आइए, was not build in a day, ये कहावत बहुत ज्यादा पूछी जाती है एग्जाम में। यहाँ फिक्स वर्ड होता है Rome was not build in a day, हथेली पे सरसों नहीं उगती कि रातों रात आप लाइफ में कामयाब नहीं हो जाते हैं, कि आज आप पढ़ना शुरू करेंगे और कल आपका सिलेक्शन हो जाएगा, ऐसा नहीं होता है। Rome was not built in a day, बिल्कुल सही है विकास। नेक्स्ट आइए, सेव समथिंग अगेंस्ट, यहाँ पे फिक्स वर्ड है a rainy day, a rainy day.
रेनी डे होता है मुसीबत का दिन। तो मुसीबत के दिन के लिए कुछ बचा के चलिए। आप जितना भी कमाते हैं उसका ट्वेंटी थर्टी परसेंट जो भी आप बचा सकते हैं वो लाइफ में बचा के चलिए। सेल्फ प्रेज, इसमें तो बड़ा कॉमन वर्ड है, सुना होगा आप लोगों ने। सेल्फ प्रेज बताइए क्या आ सकता है? सेल्फ प्रेज, नो, कुछ भी जल्दी से चेक कीजिए। रिकमेंडेशन सही लिखा है। Self praise no recommendation, self praise no recommendation. मतलब रिकमेंडेशन का मतलब होता है सिफारिश, जिसकी कोई वैल्यू होती है, सिफारिश को रिकमेंड बोलते हैं। और खुद की मुँह में मिट्ठू बनना, खुद की तारीफ खुद करते रहना, बैठे भाई साहब मैं इतना बड़ा आदमी हूँ, मैं ये हूँ वो हूँ, वो self praise no recommendation. Next है self is nature's first law. ये प्रकृति का पहला नियम है कि खुद के लिए करे सबसे पहले। Self preservation, self preservation is nature's first law. कि कुछ जिंदा हो तभी तो कुछ करोगे ना। हाँ सही बताया रोहित ने भी, सेल्फ प्रिजर्वेशन, प्रधान जी भी सही बता रहे हैं इसको तो। चलो तुम्हें याद होने चाहिए, फिर भी कल क्लास में सुना देना इनको। Next, self preservation is nature's first law, इसका मतलब है प्रकृति का नियम ही है, पहले पेट खुद का भरो, पहले खुद खाओ, जब सामने वाले के लिए बचे तो दे दो। तो पहले खुद की सपोर्ट करो, अगर कमा रहे मेहनत कर रहे हैं तो पहले खुद के लिए बचाइए पैसा। Self praise no, sorry sorry, self preservation is nature's first law. इसमें क्या बताया, स्टोलन, हाँ स्टोलन एप्पल, चोरी का जो सेब होता है, अगर सेब चुरा के खाया है तो स्टोलन एप्पल टेस्ट स्वीट। चोरी के माल का मजा ही कुछ और है, अगर फ्री का मुफ्त का मिल जाए तो मजा आ जाता है। जैसे आप होते हैं ना, मान लो खाना खाने के लिए जाते हैं रेस्टोरेंट में, तो बहुत से लोग तो खाना खाने का मजा तब आ जाता है जब बाद में उन्हें मिश्री मिलती है ना, वो मिश्री और सौंफ मिलती है खाने के लिए, बस उसी में उनका जिंदगी बन जाती है भाई साहब। और उठा के चलते हैं पैकेट उठा उठा के वहाँ से। चलिए हाँ सर, हाँ यही सेट सुनूँगा कल मैं आपसे, इस सेट को तैयार कर लीजिएगा। नेक्स्ट है strike while the iron is hot. Strike while the iron is hot मतलब लोहा गर्म है, हथौड़ा मार दो, मौके को देखते ही काम कर देना। Strike while the iron is hot. Ram Ram भाई सागर। नेक्स्ट आइए, स्वीप अंडर योर ओन, इसे मैट भी बोलते हैं, कारपेट भी बोलते हैं। Sweep under your own carpet, spiral तो उसे मैच कर लीजिएगा आप लोग इसमें, इसमें मैट्स भी आ सकता है, कारपेट्स भी आ सकता है। डोर नहीं, डोर नहीं, डोर नहीं, स्वीप अंडर डोर अलग सेंस होता है। इसे कारपेट भी कहते हैं यहाँ पर प्रोवर्ब में, और मैट्स भी कहते हैं।
मैट्स। इसका मतलब होता है जैसे कोई भी चीज आपने बतानी थी, सामने से आप एक, एक बंदा ऐसा है जिसको आप नहीं बताना चाहते, तो चीजों को अपनी कारपेट के अंदर छिपा लेते हैं, यानी कि पेट में छिपा के बैठ जाना, बातों को छिपा लेना। जुडास के अलग वर्ड होगा, यहाँ पे नहीं आएगा, जुडास के समझा दूँगा, ये Idioms में आएगा, जे में आएगा, तब देखेंगे इसको, ठीक है ना। Sweep under your own carpet, इसका मतलब होता है चीजों को छिपा लेना। जुडास किसका वैसे हल्का सा मीनिंग बता देता हूँ, बाकी जब वर्ड आएगा तब हो जाएगा। ये एक झूठा अफेक्शन या झूठा सम्मान होता है किसी के लिए, बाकी बाद में देखेंगे इसके पीछे हिस्ट्री क्या है। नेक्स्ट वर्ड है स्लो एंड स्टडी, ये तो अभी कल या परसों में वर्ब की क्लास थी उसमें कराया था। Slow and steady wins the race, धीरे धीरे निरंतर किसी काम पे लगे रहोगे तो आप कामयाब हो गई होगे। Slow and steady wins the race, हाँ फॉल स्लो सही है। चलिए नेक्स्ट आइए, अब क्या है इसमें, ये मैचिंग है, मैचिंग वाले वर्ड्स चेक कीजिए जल्दी से एक बार, दस वर्ड्स हैं, जल्दी मैच कीजिए। पहला वर्ड है कमरसम। कमरसम को, कमरसम, कमरसम का मीनिंग मैं समझा देता हूं। एक ऐसी चीज, मतलब आप समझ सकते हैं कुछ ऐसी चीज, सम को कुछ याद करो, उससे याद करें कमर, कि यार ऐसा लग रहा है कि मेरी कमर पर कुछ पड़ा है, मेरी पीठ पर कुछ भार है। लाइफ में जब आपको लगता है कि जिंदगी में कुछ बोझिल सा महसूस हो रहा है, कि कमर पे कुछ लेके ढो रहे हो जिंदगी में बिना मतलब के दुख सुख गम उठाए फिर रहे हो लाइफ में कंधों पे आप, तो जब आपके कंधों पे कुछ बोझ होता है ना, उसे बोलते हैं कमरसम। कमरसम का मतलब होता है हिंदी में बोझिल, ये बोझिल है। अब बोझिल का वर्ड चेक करो इसमें कौन सा है, किसने बताया? एच, एच बिल्कुल सही है। यहां वर्ड जाएगा इसमें बल्कि एच, सही वर्ड बताया जिसने बताया। नेक्स्ट आइए debonair. Debonair one word substitutions में बहुत ज्यादा पूछे जाने वाला वर्ड है। इसका मतलब होता है कि ऐसा आदमी जो बहुत ही सोफिस्टिकेटेड है, वेल एजुकेटेड है, पोलाइट बंदा है, वो डेबोनेयर होता है। डेबोनेयर का देखो कौन सा जाएगा जो आपको देखते ही खुश हो जाता है, ये वर्ड है एक्सल्टेड, ई, खुश मिजाज या भद्र पुरुष आप इसे कह सकते हैं। मैं बताता हूं इसे, भद्र पुरुष, हिंदी में एक वर्ड आपने सुना होगा, भद्र पुरुष, बहुत ही सज्जन व्यक्ति होता है। एलाइट, थर्ड वर्ड को बताइए एलाइट कौन सा जाएगा जल्दी से, एलाइट, इसे एलिट भी बोलते हैं कुछ लोग, एलिट, लेकिन प्रोनाउंसिएशन पे बहुत ज्यादा जाने की आपको जरूरत नहीं है, आपको सिंपल कंपटीशन निकालना वर्ड वो होगा उसका वहां पे आपको मैचिंग करनी होगी। सुपीरियर सही वर्ड है, नितिन रोहित ने बताया सुपीरियर ए। एलिट का मतलब होता है जो सोसाइटी का उत्कृष्ट वर्ग होता है वो एलिट होता है। एलिट क्लासेस होती हैं, जैसे एलिट क्लास होती है कि एक आदमी है जो वहां पे मारुति स्विफ्ट विफ्ट ये गाड़ियां घूम रही है और एक वहां पे जगवार से आ गया, तो वो एलिट होता है। हालांकि एक चीज ध्यान रखिए, आप लोग इंप्रेशन में मत आया करें, मेहनत करिए, लेकिन ये नहीं कि आप बहुत ज्यादा इंप्रेस हो जाए इन चीजों से, वो एलिट होता है। नेक्स्ट वर्ड है एम्पैथी। यहाँ पे तीन वर्ड होते हैं, एक वर्ड तो एम्पैथी होता ही होता है, एक वर्ड सिंपैथी होता है, एक वर्ड एंटीपैथी होता है, नोट करना सारे वर्ड ये, और एक वर्ड अपैथी होता है। पैथी जो होता है ये रास्ता होता है किसी तरफ चलने के, एक एक विचार होता है जो दूसरे की तरफ जाता है, पैथी। तो empathy, sympathy, antipathy, apathy. Sympathy सब लोग जानते हैं। सिंपैथी का मतलब होता है सहानुभूति, जिसकी तरफ तुम्हारे विचार चले जाते हैं, जिसकी तरफ तुम आइडियोलॉजी बन जाती है, उसे बोलते हैं सिंपैथी, ठीक है ना। सिंपैथी में आप उसको पसंद करने स्टार्ट कर देते हैं, जो भी होता है वही सेम मीनिंग एम्पैथी का होता है। Sympathy is equal to empathy, ध्यान रखना, सिंपैथी एम्पैथी एक ही चीज होती है। एंटीपैथी बिल्कुल सही बताया इसने, कौन किसने बताया? रोहित, रोहित ने बिल्कुल सही है। एंटीपैथी इसका अपोजिट होता है, ये नफरत हो जाती है, दुश्मनी से हो जाती है, ईर्ष्या होने लगती है, एंटीपैथी होता है। लेकिन एक वर्ड होता है अपैथी। अपैथी में क्या होता है, इस आदमी को ना प्रेम है ना नफरत है, एक ऐसी लगाव होता है उसमें ना वो उसको पसंद करता है ना वो उससे नफरत करता है, उसको कहा जाता है इंग्लिश में अपैथी, जिसे बोलते हैं उदासीनता। जैसे साधु है, आपका कोई मर जाए कोई पैदा हो जाए, साधु को क्या फर्क पड़ता है, साधु उदासीन होता है। तो जो उदासीन है जिसमें ना सिंपैथी है ना एंटीपैथी है, वो अपैथी है। तो ध्यान रखिएगा इन वर्ड्स को एक बार ध्यान से चेक करना। तो यहाँ जो वर्ड है ये है आपका कौन सा, एम्पैथी। एम्पैथी जाएगा सिंपैथी के साथ में, empathy is equal to sympathy. Next word है इंड्यूस। हाँ इंडिफरेंस, बिल्कुल सही आलोक जोशी, इंडिफरेंस। नेक्स्ट वर्ड है ये इंड्यूस। फिफ्थ वर्ड को बताइए। इंड्यूस का मतलब होता है जब हम किसी आदमी को भड़का देते हैं, हम उसे गुस्सा दिला देते हैं, और ये वर्ड जाता है इंसाइटमेंट में। ये होता है उकसाना, या उसमें हवा भर देना, या उसमें गुस्सा भर देना, इंड्यूस होता है। ऑब्ड्यूरेट जिद्दी अड़ियल, ऑब्ड्यूरेट जिद्दी अड़ियल आदमी को बोलते हैं। हाँ इंसाइट सही वर्ड है। ऑब्ड्यूरेट का बताइए कौन सा जाएगा। ऑब्ड्यूरेट का हिंदी मीनिंग होता है जिद्दी। एक जिद्दी आदमी होता है जो अड़ जाता है, जिद्दी। चेक करो कौन सा होगा। ऑब क्या बताया, ऑब्स्टिनेट, सही वर्ड है। ऑब्ड्यूरेट का जाएगा ऑब्स्टिनेस, ऑब्स्टिनेट का मतलब जिद्दी। नेक्स्ट वर्ड है नोमैडिक, बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड होता है नोमैडिक, इंपॉर्टेंट वर्ड है, कई बार पूछा जाता है, वन वर्ड्स में भी आता है और ये Antonym सिनोनिम में भी आता है। देखो नोमैडिक एक ऐसा आदमी होता है जो घूमने फिरने का, दीपांशु ने भी आई बता दिया, वॉन्डरिंग, घूमने फिरने का शौकीन होता है या मजबूरी में घूमता फिरता है, इसे बोलते हैं हिंदी में खाना बदोश। नोमैड का मतलब खाना बदोश होता है। जैसे शाहरुख खान का लड़का था, ये जा रहा था भोजन की तलाश में, एक पानी के जहाज पे चढ़ के, खाना बदोश आदमी बेचारा। वो वर्ड होता है नोमैडिक। नोमैडिक होता है एक टाइप से आवारागर्द, खाना बदोश, जो भोजन की तलाश में इधर उधर घुमक्कड़ होता है, घुमक्कड़, ये वर्ड होता है डी, वॉन्डरिंग। खाना बदोश या घुमक्कड़ आदमी को नोमैडिक कहते हैं। चलो नेक्स्ट आइए, फेटिड।
फेटेड का बताएँ जल्दी से, एफ का, इसका सॉरी एफ का नहीं, एट्थ वर्ड का, एफ का फेटेड, फेटेड, फेटेड बंजारा, हाँ सही वर्ड है, खाना बदोश भी कह सकते हैं, बंजारा कह सकते हैं। और बताइए फेटेड क्या है? स्टिंकिंग। देखो एक इतना पुराना खाना, जिसे बोलते हैं बासी खाना, बासी भोजन, जिसमें ताजा नहीं है, ताजगी नहीं है, वो जब सड़ जाता है उस चीज को फेटेड बोलते हैं। ये सड़ा हुआ होता है, बदबूदार, सड़ा हुआ यानी स्टिंकिंग। नेक्स्ट वर्ड है सूद, ये होता है शांत करना, तो इसका चेक करो शांत करने का वर्ड कौन सा जाएगा, एले। मैंने बताया भी था एले वर्ड को, जैसे छोटा बच्चा रो रहा है और आप उसे कहते हो ले ले मेरा बच्चा, एले एले चिल्लाते हैं, एले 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 बेटा चिट्टी मर गई। वो एले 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 जो होता है ना, एले एले मतलब शांत करने का सिंबल होता है, और उसी को कहते हैं सूद, शांत करना। ये वर्ड जाएगा जी। और स्नीर होता है बिलिटल, दूसरे पे जब आप मस्खरी बनाते हैं, उसकी हँसी उड़ाना होता है स्नीर। स्नीर होता है मजाक बनाना, हँसी उड़ाना, और ये वर्ड जाएगा आपका कौन सा, बिलिटल एफ। क्या आप उसको अपने बराबर नहीं मानते हैं, उसको कम आंकते हैं या मस्करी करते हैं। चलिए नेक्स्ट आइए, फिर से टेंथ वर्ड है, मैचिंग के हैं, जल्दी चेक कीजिए। पहला वर्ड है हिमालयन ब्लंडर। देखो ब्लंडर होता है आफत, मुसीबत, बिना मतलब के पंगों को ब्लंडर बोलते हैं। ब्लंडर स्प्राइड नहीं बोलना, वो अलग चीज है। ब्लंडर का मतलब होता है मुसीबत, आफत, सीरियस मिस्टेक। हाँ हिमालयन होता है, हिमालय तो बहुत बड़ा है ना, तो हिमालय जैसी मुसीबत आ गई लाइफ में, भाई साहब इतनी बड़ी समस्या है कि जैसे हिमालय पार करना पड़ रहा है उस आदमी को, वो होता है हिमालयन ब्लंडर। ये वर्ड जाएगा ई, सीरियस मिस्टेक, बड़ी गलती। नेक्स्ट वर्ड है फॉर गुड। फॉर गुड बताइए, फॉर गुड तो बड़ा इजी होगा, ई, हाँ ई तो हो गया। फॉर गुड बताइए, फॉर गुड बहुत ज्यादा पूछा जाता है, एग्जाम में भी आता है, और ये वन वर्ड्स, उसमें वन वर्ड सब्स्टिट्यूशंस में या कभी-कभी सेंटेंस में भी आता है फॉर गुड। फॉर गुड का मतलब होता है हमेशा के लिए, एक ऐसा काम जो आपने हमेशा के लिए कर दिया हो, जो बोलते हैं फॉर एवर। कहते हैं ना वो हिंदुस्तान छोड़ के चला गया, he left India for good, वो हमेशा के लिए इंडिया छोड़ के जा चुका है, तो ये वर्ड जाएगा J, for, for ever. Next word है कॉल नेम्स। जब हम किसी आदमी को उसका नाम निकालना शुरू कर देते हैं, मतलब उसके नाम से बुलाना शुरू कर देते हैं, जैसे आपके ताऊ हैं, चाचा हैं, आप उनको नाम से बुलाना स्टार्ट कर दो, तो जब किसी आदमी को उसके नाम से बुलाते हैं तो उसे वो गाली सी लगता है, तो कॉल नेम्स का जाएगा अब्यूज, उसे गालियाँ सी लगती है, तो गालियाँ सी लगेगी जब किसी को नाम देके बोलोगे तो अब्यूज बन जाएगा, गालियाँ सी लगेगी। नेक्स्ट वर्ड है एल्यूड। एल्यूड होता है भाग जाना, एस्केप, बच निकलना या कहीं से निकल जाना, ये वर्ड जाएगा एल्यूड, बी, एस्केप होगा।
मैंने बता दिया इसको, तो चल चेक करो। नेक्स्ट वर्ड है इंडस्ट्रियस। अगर आपकी जॉब लग जाए, गवर्नमेंट जॉब लगे तो बहुत अच्छी बात है, ध्यान रखना, बहुत अच्छी चीज है। लेकिन अगर आपकी गवर्नमेंट जॉब नहीं लगती और आप किसी इंडस्ट्री में जॉब करते हैं, किसी भी इंडस्ट्री में चले जाओ, इंडस्ट्रियल एरिया में चले जाओ, फिल्म इंडस्ट्री में चले जाओ, जिसमें मेडिसिन मेडिकल इंडस्ट्री में चले जाओ, जहाँ आपको जाना है इंडस्ट्री में चले जाइए। और जब आप किसी इंडस्ट्री में घुसते हैं तो आपको पता चलेगा कि मेहनत किसे बोलते हैं, क्योंकि इंडस्ट्री के अंदर सिर्फ हार्ड वर्क की वैल्यू है। ये वर्ड जाएगा सी। इंडस्ट्रियस का मतलब होता है हार्ड वर्किंग, एक ऐसा बंदा जो बड़ा मेहनती होता है। नहीं, इलोप अलग वर्ड है भाई, विकास, हाँ इलोप अलग वर्ड होता है। इलोप होता है, देखो समझो, वैसे पता तो तुम्हें होगा जब इलोप तुमने लिखा है तो। एल्यूड का मतलब होता है बच निकलना, एल्यूड वहां से रास्ता देख के बच निकल जाता है, एल्यूड होता है। लेकिन जो इस बच्चे ने वर्ड लिखा है ना इलोप, इलोप भी निकलना होता है, लेकिन ये भाग जाना होता है। जैसे कोई लड़का लड़की को लेके भाग गया, वो इलोप है। इलोप में मतलब प्रेमी प्रेमिका जो भाग जाता है उसे इलोप कहेंगे एक टाइप से, ध्यान रखना। और एल्यूड होता है बच निकलना। मान लो उनके पीछे पुलिस पकड़, पुलिस पकड़ रही है उनके पीछे, तो पुलिस से बच के निकल गए, वो एल्यूड होता है। नेक्स्ट है इलिसिट। इलिसिट बताइए क्या होगा? इलिसिट, प्रेमी के साथ भाग जाना इलोप, बिल्कुल सही है। इलिसिट है अनलॉफुल, बिल्कुल सही वर्ड। इलिसिट है गैर कानूनी, जो लॉजिकल नहीं है और कानून के हिसाब से नहीं है, वो होता है अनलॉफुल। ये वर्ड जाएगा एच। इलिसिट गैर कानूनी। कियोस्क होता है बूथ, बूथ लिखा होगा कहीं ना कहीं से, बूथ। जैसे खोखा आपने सुना होगा, खोखा, जैसे पान वाले का खोखा होता है उसे बोलते हैं हम लोग कियोस्क। कियोस्क एक पान वाले का खोखा है, या एसटीडी बूथ हुआ करते थे, उन्हें कियोस्क कहा जाता है, ध्यान रखिए। कियोस्क मीन्स दुकान, हाँ छोटा मोटी छोटी छोटी दुकान होती है, बूथ भी उसको कहते हैं। नेक्स्ट वर्ड है सलासियस। सलासियस बताइए, पता है कुछ सलासियस? नो सर। देखो सलासियस जो वर्ड है इसको थोड़ा सा याद रखिएगा, आप हिंदी में इस वर्ड को ध्यान रखो, साला, साला। अब साला वाइफ का भी भाई होता है और साला एक गाली भी होती है, ध्यान रखिएगा इसमें। और साला से आप याद कर सकते हैं, मतलब साले से जब आप बात करते हैं ना, कई बार जो आपका साला तो उससे बात करते हैं तो उससे हंसी मजाक भी कर लेते हैं, उल्टी सीधी बातें भी कर लेते हैं, ये तो तुम्हें पता नहीं होगा, खैर जब तुम्हारे साले होंगे तब पता चल जाएगा तुम्हें। तो साले से लोग जो है ना बात कर लेते हैं, तो बिगड़े साला गाली भी बिगड़े को दी जाती है। तो साला जो वर्ड है अच्छा नहीं माना जाता है, ये बिगड़ैल होता है एक टाइप का, बिगड़े हुई बात होती है, ये दब्बू टाइप का आदमी होता है, आप इसे गालियां दे सकते हैं, धमका सकते हैं। साला वर्ड से आप देख रहे हैं, साला बेकार आदमी, आप इसे याद कर सकते हैं, साला बेकार था बिल्कुल। तो साला बेकार है यानी कि लस्टफुल, जिसका सामाजिक स्तर कुछ नहीं है।
अगर जीजा है तो जीजा का सामाजिक स्तर इस वर्ड से अपना आप उठ जाता है, भाई साहब जीजा ये बहुत बड़ी बात है। और जो कहते हैं ना साला है मेरा, तो ये वैसे ही बुरा सा लगता है, ये मेरा साला है, बड़े ही वो डीएम क्यों ना हो। तो साला जो होता है ना अय्यास के, अय्यास का हाँ मतलब एक टाइप का जिसका सामाजिक स्तर बहुत अच्छा नहीं है। नेक्स्ट वर्ड है लेबिरिंथ। लेबिरिंथ होता है भूल भुलैया, भूल भुलैया लेबिरिंथ मतलब एक ऐसी चीज जो बड़ी ही घुमावदार रास्तों से होके जाती है। जैसे नदी बहती है ना, नदी जब बहती है मिंडरिंग वे से बहती है, नदी को मिंडर बोला जाता है। जब नदी पहाड़ों से चलती है तो घूम घूम के घूम घूम के चलती है, ठीक है ना, देखा होगा आपने पहाड़ों पे नदी को बहना, तो वो लेबिरिंथ होता है, उसी को कहते हैं मिंडरिंग। तो मिंडर का मतलब भी भूल भुलैया होता है, कभी इधर से जाएगी उधर से नदी घूम के आ जाएगी, ये वर्ड होता है लेबिरिंथ, ये वर्ड जाएगा एफ। और नेक्स्ट वर्ड है टिंसल, इंपॉर्टेंट वर्ड है टिंसल। टिंसल का बताइए कौन सा बचेगा, एक बचा होगा बस इसमें, सिंगल ही वर्ड बचा होगा टिंसल। कौन सा है? नहीं, मिंडरिंग सजावट, बिल्कुल सही वर्ड है। टिंसल का मतलब होता है डेकोरेशन। जैसे आप कोई एम्ब्रॉयडरी का कपड़ा खरीदने के लिए जाते हैं तो उस पर चमकी चमकी सी लगा के दुकानदार आपको देगा, वो टिंसल है। चलिए नेक्स्ट वर्ड, नेक्स्ट आइए, ये भी दस वर्ड से इनको मैच कीजिए जल्दी से एक बार। पहला वर्ड है ऑनस। ऑनस, ऑनस को मैं समझा देता हूँ, ये फॉरेन वर्ड है, इंग्लिश में नहीं है। ये होता है रेस्पॉन्सिबिलिटी। जब हम किसी चीज की जिम्मेदारियां उठाते हैं कि ये जिम्मेदारी मेरे ऊपर है तो वो ऑनस होता है। ऑनस मींस रेस्पॉन्सिबिलिटी, बिल्कुल सही वर्ड है, एच जाएगा नीति का। नेक्स्ट आइए प्रोग्नोसिस, इस वर्ड को थोड़ा याद रखिएगा, इसका निमोनिक मैं कर देता हूं। यहां पे एक वर्ड ध्यान रखना, जब भी आपको किसी भी वर्ड में G N O S E लिखा मिले, इसे बोलते हैं nose. G N O S E कहीं भी आ गया तो इसका मतलब ज्ञान हो जाता है, नॉलेज हो जाती है। ये ज्ञान है, नॉलेज है, ये ध्यान रखें इस वर्ड को हमेशा ध्यान रखना, ज्ञान है, नॉलेज है। जैसे प्रोग्नोस्टिकेशन एक वर्ड होता है, नोजियोमैनिया होता है, नोजियोफोबिया होता है। नोज का मतलब जहां भी आएगा वो ज्ञान को रिप्रेजेंट करता है, ठीक है ना। और प्रो का मतलब होता है पूर्व, प्रो मीन्स पूर्व। तो अगर किसी चीज का तुम्हें पूर्व ज्ञान है तो वो प्रोग्नोसिस है, ये ध्यान रखना इसमें। प्रोग्नोसिस का मतलब होता है पूर्व ज्ञान, कि आपको पहले से ही वो चीज मालूम थी या मालूम है, वो प्रोग्नोसिस में जाएगा। तो देखो कौन सा वर्ड इसमें जाएगा पूर्व ज्ञान का, चेक किए जल्दी से, को बताएगा क्या? फोरकास्ट, बिल्कुल सही वर्ड, कहीं ने बता भी देते देर में, फोरकास्ट ए जाएगा। नेक्स्ट वर्ड है ग्रोटेस्क, बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है ग्रोटेस्क। ग्रोटेस्क का मतलब होता है बेहुदगी, एब्जर्डिटी यानी कि एब्जर्ड। ग्रोटेस्क का मतलब होता है बेहुदा।
बेहुदा। नेक्स्ट स्टेप, हाँ ये बड़ा इंपॉर्टेंट वर्ड है भाई, मैं हर बार बता भी चुका हूँ इस वर्ड को। ये कई वर्ड है, कोई एक नहीं है, कई वर्ड है। एक वर्ड है R E V E R E, एक वर्ड है R E V E U R और एक वर्ड है R E V E R I E. ये तीन वर्ड हमेशा ध्यान रखना। और एक और याद रखो इसमें, आर ई वी ई आर। नहीं मालूम फिर से समझ लो, और जो मेरे स्टूडेंट है क्लास के अंदर उससे रेगुलर सुनूँगा, इस वर्ड को ध्यान रखना है। चार वर्ड्स याद कर लीजिएगा। इस वर्ड को याद रखो, R E V E R E, R E V E R E. जो रेवर होता है, रेवर का मतलब होता है रेस्पेक्ट, सम्मान। ये इररेवरेंस, रेवरेंस, रेवर्ड, ये सब इसी से वर्ड बने हैं। रेवर का मतलब सम्मान होता है। ये जो दोनों वर्ड यहाँ लिखे हुए हैं, R E V E U R और R E V E R I E, किसी ने मीनिंग बताया भी है शायद, आलोक जोशी, इन दोनों का सेम मीनिंग होता है। ये तो अलग वर्ड हो गया, रेवर तो ये सम्मान हो जाता है। ये R E V E U R और R E V E R I E, इन दोनों का सेम मीनिंग होता है डे ड्रीम। जब आप खुली आँखों से सपने देखते हैं उसे रेवर भी बोलते हैं, R E V E R I E, reverie या रेवर, दोनों बोले जाते हैं। और R E V E R E का मतलब होता है रेस्पेक्ट। और एक चीज ध्यान रखिए, जब R E V E R में से ई आपने हटा दिया तो इसका मतलब होता है रिमूव, हटा देना। इस पहले वर्ड का आर ई वी ई आर में से आपने ई हटा दिया तो इसका मतलब है रिमूव कर देना, हटा देना। R E V E R E का मतलब होता है रेस्पेक्ट, और R E V E U R और R E V E R I E, इन दोनों का मतलब होता है डे ड्रीम, दिवा स्वप्न। तो इन सारे वर्ड्स को याद रखिएगा। बाकी जो यूट्यूब पे है उनका मतलब नहीं है, लेकिन जितने स्टूडेंट्स क्लास में आएँगे कल उन सारों से वर्ड सुनूँगा सारे के सारे। तो रेवर का मीनिंग चेक कीजिए, रेस्पेक्ट, ये वर्ड जाएगा जे। नेक्स्ट वर्ड है डिराइव। डिराइव बताइए जल्दी से, क्योंकि मैं कल के लिए सिर्फ इसमें आपके कितना टाइम की क्लास हो गई, बयालीस मिनट। चलिए कल के लिए मैं कुछ चीजें छोड़ूँगा बस इसमें आपको। चलो चेक कीजिए जल्दी से। पहला वर्ड है इसमें डिराइव। डिराइव का मतलब पता है किसी को? सी बताया इसने, बिल्कुल सही है, सी बिल्कुल सही है। ऑटेन। ड्राइव का मतलब होता है प्राप्त करना, ड्राइव मींस डिराइव, ये ध्यान रखो। ड्राइव का स्पेलिंग दो है, एक स्पेलिंग है D R I V E, drive ये होता है चलाना, और एक होता है derive, D E R I V E, इसका मतलब होता है किसी चीज से कुछ चीज ग्रहण करना या प्राप्त कर लेना। तो ये वर्ड जाएगा ऑटेन, बिल्कुल सही है, सी ऑटेन जाएगा। नेक्स्ट है ऑस्ट्रासाइज। ऑस्ट्रासाइज को आप याद कर सकते हैं एक्स्ट्रा साइज से। चेक कीजिए ऑस्ट्रासाइज को कौन सा वर्ड जाएगा।
बैनिश, हाँ ये आप याद रख लीजिएगा। जैसे मान लो तुम्हें एक मॉडल बनना है, फ़िल्मों में मॉडल बनना है तुम्हें, तो मॉडल बनने के लिए तुम्हारे अंदर अगर एक्स्ट्रा साइज़ है तो तुम पर प्रतिबंध लग जाएगा, तुम्हें कोई फ़िल्म ही नहीं देगा, ना तुम्हें कोई मॉडलिंग कराएगा, ना तुम्हारा फोटो सेशन कराएगा, वो बैनिश होता है। मतलब इसका मतलब होता है बहिष्कार, आपका बहिष्कार कर दिया जाएगा अगर तुम्हारी तोंद निकल गई तो, ये होता है बहिष्कार। जैसे ही तुम्हारा एक्स्ट्रा साइज़ हुआ, कमर तुम्हारी पहुँची सड़सठ, तो तुम्हारा हो जाएगा बैनिशमेंट। एक्स्ट्रा साइज़ ऑस्ट्रा साइज से याद करें। नेक्स्ट वर्ड है जेनियल। जेनियल व्यक्ति होता है जो बड़ा मिलनसार आदमी होता है। अब मिलनसार को तुम चेक करो कौन सा हो सकता है, सेवेंथ का। जेनियल मिलनसार आदमी होता है तो हाँ बाइगॉट इसी को बोलते हैं। कॉर्डियल बिल्कुल सही वर्ड है। जेनियल मीन्स मिलनसार, ये वर्ड जाएगा डी, मिलनसार, ये जेनियल है, मिलनसार। नेक्स्ट है प्रैग्मेटिक। इसे आप याद कर सकते हैं कि प्रैग से याद कर लेना कि उस व्यक्ति ने प्रगति बहुत की पर माटी से जुड़ा हुआ है। ध्यान रखिएगा, प्रैग्मेटिक वो बंदा है जो प्रगति करता है पर मिट्टी से जुड़ा होता है। मैटिक से मिट्टी याद करो, प्रग से याद करो प्रगति, कि प्रगति कर ली लेकिन मिट्टी से जुड़ा है। इस आदमी को बोलते हैं ज़मीन से जुड़ा हुआ आदमी। एक ऐसा आदमी जो ज़मीन से जुड़ा हुआ होगा वो होता है प्रैग्मेटिक। इसको हम लोग डाउन टू अर्थ भी कहते हैं, डाउन टू अर्थ या बड़ा प्रैक्टिकल बंदा है। प्रैग्मेटिक मीन्स व्यवहारिक, व्यवहार कुशल, ये व्यवहार कुशल होता है, प्रैक्टिकल बंदा है। नेक्स्ट है प्रीएम्बल। इसको याद रखिएगा, जब भी एम्बल वर्ड आता है, एम्बल का मतलब होता है चलना। जैसे मैंने एक वर्ड बताया था आपको, सोमनैम्बुलिज्म। सोमनैम्बुलिज्म, एम्बल मीन्स चलना। हाँ सही बताया सूरज वर्मा ने, down to earth, down to earth, pragmatic, बिल्कुल सही है। एम्बल का मतलब है चलना। जैसे वर्ड सुनोगे एंबुलेंस होता है, प्री एंबुलेंस होता है, ऐसे एक वर्ड होता है, कल बताया अभी तो लास्ट साइट में आया था वो वाला, सोमनैम्बुलिज्म होता है, नींद में चलना। एम्बल मीन्स चलना और प्री मीन्स पहले। तो जो चीज आपसे पहले पहले चले, आपको कुछ भी चीज बोलनी है लेकिन उससे पहले क्या चलता है, क्या चलता है, इंट्रोडक्शन। आपको मान लो एसे देना है तो एसे की बॉडी पे जाने से पहले आपको शुरू में एक इंट्रोडक्शन देना पड़ता है। तो प्रियम्बल का मतलब होता है इंट्रोडक्शन, परिचय। पहले तो परिचय दिया जाएगा ना, स्टेज पे जैसे ही आपको बुलाएँगे पहले आपका परिचय देंगे। और नोशन का मतलब होता है आपके विचार, आपकी भावनाएँ, आपके थॉट्स को नोशन कहते हैं। चलिए कल के लिए इतना ही वर्क सीखिए, क्योंकि याद भी करना तुम्हें, जितना आप याद कर सकते हो इसमें पूरे वीक सुनूँगा आपसे क्लास के अंदर। तो कल जब क्लास में आप लोग आओगे सभी बैचेज में यहाँ तक के वर्ड सुने जाएँगे, एक ही पेज है आगे पीछे से ये पूरा। और कल फिर इसी टाइम क्लास होगी आपकी, तो जो रेस्ट पार्ट इसका बचा हुआ उसको डिस्कस करेंगे कल। हाँ थॉट बिल्कुल सही वर्ड है। ठीक है बच्चों, अब मिलते हैं कल, इसे याद करके आइए, ठीक है। थैंक यू सभी को, गुड नाइट।